So hi, this is Prabhat Ranjan. आज की इस वीडियो review कर रहे होंगे Arka Jain University Jamshedpur की। आज के इस वीडियो में अगर डायरेक्टली हम आरका जैन कह रहे हैं, यानी कि हम इनके Arka Jain University Jamshedpur campus की डायरेक्टली बात कर रहे होंगे। तो आरका जैन हमारे जमशेदपुर Jharkhand में स्थित एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, जिसके अंदर आज के डेट में engineering, business and management studies, IT and software, medicine, health science, banking and finance, insurance जैसे बहुत सारे कोर्सेज चल रहे होते हैं, जिसमें आज की इस वीडियो में हम इनका सिर्फ और सिर्फ engineering साइड एक्सप्लोर कर रहे होंगे। तो Arka Jain University Jamshedpur की स्थापना 2017 में हुई थी और बात कर ले एनआरएफ रैंकिंग की, तो अभी तक इन्हें कोई भी एनआरएफ engineering रैंकिंग प्राप्त नहीं है। हर college review डॉक्टर आज के इस वीडियो में सबसे पहले इंटरनेट पर जितना भी डेटा अवेलेबल है, like placements, admission process, cut off, fee structure, बहुत क्विकली डिस्कस करने के बाद आराम से इत्मीनान से college and hostel life discuss कर रहे होंगे। तो स्टार्ट कर ले placement के साथ। तुम्हारे पास ऑफिशियल placement डिटेल्स अवेलेबल नहीं है, ना ही तो इनके तरफ से कोई placement ब्रोशर है जिसमें आप जो डिटेल्स ढूंढते हो like placement percentage, average package, ये सारी चीजें ना तो हम इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर, ना ही placement ब्रोशर में मिले हैं, ना ही एनआरएफ रिपोर्ट अवेलेबल करा रखा गया है, जिसके वजह से ऑफिशियल डिटेल्स तो बता पाना मुश्किल है। लेकिन जो स्टूडेंट्स ने हमारे साथ डिटेल्स साझा किए हैं, लाइक एवरेज पैकेज हमें देखने को मिला है, अगर बीटेक के बारे में बात करें तो 3 से 4 एलपीए के बीच में वैरी कर रहा होता है। placement परसेंटेज कहीं पर 40 से 60 परसेंटेज के बीच में स्टूडेंट्स ने बताया, तो एवरेज हम 50% मानकर चल सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा चलिए 60%। और अगर इसी के साथ हम बात कर ले हाईएस्ट पैकेज 9 से 10 एलपीए का बताया जा रहा है, वो भी किसी बीसीए स्टूडेंट को मिला है। तो इसी प्रकार का कुछ placement सिनेरियो है। बाकी सारे स्टूडेंट्स कुछ गेट का प्रिपरेशन हो गया, कोई गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन हो गया। और अगर कुछ placement जॉब रोल्स की बात कर भी ले तो मास रिक्रूटर्स जो हो गए, थोड़े बहुत सॉफ्टवेयर रोल्स के लिए बोल लीजिए, तो कुछ आपके कंसल्टेंसी, डेटा एनालिटिक्स, इस प्रकार के जॉब रोल्स, कुछ सेल्स पर्सन के रोल के लिए भी आ रहे होते हैं। तो इस प्रकार के हमें जॉब रोल्स देखने को मिलते हैं। बहुत कम कंपनी जो होती है जो कोर सेक्टर, जब आप मैकेनिकल जैसे ब्रांचेस की बात कर रहे हो, तो इस प्रकार के अगर हम बात कर ले तो कोर्सेज के लिए इनमें जॉब अपॉर्चुनिटीज के लिए आ रहे हों। बात कर ले admission प्रोसेस की, तो सबसे पहले आप इनका एप्लीकेशन फॉर्म फिल आउट कर रहे होंगे, या तो ऑनलाइन इनके वेबसाइट पर विजिट करके फिल आउट कर सकते हो, या फिर डायरेक्टली इनके campus विजिट करके एक ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भी फिल आउट कर सकते हो। इसके बाद आप या तो इनका AJUCET इनका एग्जाम होता है, एंट्रेंस एग्जाम, ये दे सकते हो, या फिर jee main के एग्जाम के बेसिस में जो भी आपका रैंक आया हो, या फिर Class 12 बोर्ड में जो भी आपका मार्क्स करा हो, मतलब बहुत सारे वैरायटी होते हैं। डायरेक्ट admission का भी ऑप्शन है, बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। तो admission क्राइटेरिया को लेकर हमें ज्यादा चिंता लेने वाली बात नहीं, admission लेना हो तो admission मिल जा रहा होगा। बस Class 12 में आपके 45% से ज्यादा नंबर होने चाहिए बीटेक admission के लिए। बात कर ले cutoff की, तो हमारे पास एज सच कुछ cutoff डिटेल्स अवेलेबल नहीं है, क्योंकि cutoff का कुछ सिनेरियो ही नहीं बनता। देख रहे हो इतने प्रकार के admission प्रोसेस है, या तो डायरेक्टली इनका AJUCET का एग्जाम दे सकते हो, jee main के बेसिस पे, Class 12 बोर्ड के बेसिस पे, मतलब अगर admission लेने का मन हो तो admission मिल जा रहा होगा। हमारा एक लोकल engineering college बोल सकते हो, लोकल प्राइवेट यूनिवर्सिटी है हमारे जमशेदपुर में बेस्ड। तो इस प्रकार के यूनिवर्सिटीज या फिर engineering colleges में यूजुअली आज सच कुछ हमें cutoff देखने को नहीं मिलते। अगर admission लेना हो तो admission मिल जा रहा होगा।
बट हाँ, jee main के बेसिस पे, Class 12 board marks के, इन सब के बेसिस पर अगर आप अप्लाई करते हो तो जो भी आपका रैंक रहेगा, जो भी Class 12 बोर्ड में मार्क्स है, उसके बेसिस पर आपको काफी अच्छे खासे स्कॉलरशिप्स भी देखने को मिल जा रहे होते हैं। फिलहाल अगर बात कर ले हम fee स्ट्रक्चर की, तो हमारे सामने fee स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार है। लाइक स्टूडेंट्स ने बताया पर ईयर आपका 85,000 के आसपास कुछ fee स्ट्रक्चर पड़ जा रहा होगा, ट्यूशन fee और बाकी सारे इंस्टीट्यूट fee की अगर हम बात कर ले तो। वहीं hostel fee के बारे में बात कर ले तो आपका hostel प्लस mess fee दोनों ही मिलाकर पर मंथ कुछ साढ़े छह हजार के आसपास स्टूडेंट्स ने बताया है। तो फाइनली हम पहुंचते हैं अपने college and hostel life most awaited topic के ऊपर। तो सबसे पहले इसी पॉइंट के साथ स्टार्ट करना चाहूंगा, हमारा Arka Jain University Jamshedpur. Actually Arka Jain के बहुत सारे campus है जो ऑल ओवर इंडिया, जिसमें आज के इस वीडियो में हम इनके जमशेदपुर campus की बात कर रहे हैं, जो कि एक्चुअल एक Gamharia एक टाउन में लोकेटेड है, 25 एकड़ campus एरिया के अंदर। अगर थोड़े बहुत कनेक्टिविटी की बात कर ले तो इनका जो मेन रेलवे स्टेशन बन जाता है टाटा नगर रेलवे स्टेशन से तकरीबन 13 किलोमीटर दूर पड़ जा रहे होते हैं। एज सच कुछ आपको इंटरनेशनल एयरपोर्ट देखने को नहीं मिलता, एयरपोर्ट का तो कुछ खास सुविधा है नहीं, लेकिन नियरेस्ट अगर हम मेन रेलवे स्टेशन की बात कर ले तो लगभग 13 किलोमीटर दूर पड़ जाता है। वरना अगर आप छोटे बड़े रेलवे स्टेशन की बात कर लो तो Gamharia आपको स्टेशन भी देखने को मिल जाएगा जो जस्ट थोड़ी ही दूरी पर है। बट, uh, मेनली अगर आप कहीं दूर दराज जगह से आ रहे हो तो आपको टाटा नगर रेलवे स्टेशन की जरूरत पड़ रही होगी। इसी के साथ अगर हम बात कर ले थोड़े बहुत और डिटेल्स तो आपको hostel फैसिलिटीज भी देखने को मिल जाते हैं with AC and non AC rooms, 2 seater, 3 seater, 4 seater rooms. Fee structure मैंने थोड़ी देर पहले बता दिया, जो एवरेज fee स्ट्रक्चर आपका hostel प्लस mess fee का बनने वाला है। mess भी स्टूडेंट्स ने बढ़िया ही बताया, डिसेंट है, hostel भी ठीक ठाक ही है। लेकिन स्टूडेंट्स यूजुअली कहां से पहले देखिए किधर, मतलब किस प्रकार के स्टूडेंट्स यहाँ पर पढ़ने आ रहे होते हैं, तो जमशेदपुर के जो डिफरेंट रीजन्स में बेस्ड हैं वही सारे स्टूडेंट्स पढ़ने आते हैं। और दूर दराज अगर लोकेशन में बेस्ड हो जमशेदपुर के तो आपके लिए प्रॉपर बस फैसिलिटीज भी प्रोवाइडेड है, जिसके वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स hostel के लिए ऑप्ट आउट नहीं करते हैं, क्योंकि आपके लिए बस फैसिलिटीज प्रोवाइडेड है, घर से आना जाना कर ही सकते हो। तो अगर खैर कहीं बहुत ज्यादा दूर से आ रहे हो तब आप hostel लेकर रह सकते हो या फिर आसपास में पीजी रेंटेड रूम लेकर रह सकते हो। लेकिन अगर पीजी और रेंटेड रूम ढूंढ रहे हो तो लोकेलिटी में ढूंढ पाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, मतलब मेन रोड से 2 किलोमीटर काफी अंदर हो जाता है आपका इंस्टीट्यूट। तो अगर पीजी या रेंटेड रूम ढूंढ रहे हो तो कम से कम 2 किलोमीटर के बाहर ही मिलेगा। तो उसके बाद आपको कुछ बाइक वगैरह देखने की जरूरत पड़ जाएगी, क्योंकि ऑटो, ऑटो रिक्शा इस तरह की फैसिलिटी आपके campus गेट तक देखने को नहीं मिलेगी। तो अगर पीजी या रेंटेड रूम लेते हो तो आपको बाइक या फिर स्कूटी इन सभी चीजों की जरूरत पड़ जाएगी। खैर ऐसा कुछ जरूरत पड़ता नहीं है, क्योंकि यूजुअली अगर कोई दूर दराज से आ रहा है तो hostel ले लेते हैं, या फिर अगर आपके जमशेदपुर में ही घर है तो लोग यूजुअली बस फैसिलिटी अवेल कर रहे होते हैं, क्योंकि बस फैसिलिटी इनका प्रॉपर काफी मतलब बहुत सारे लोकेशन में इनका जमशेदपुर में बस फैसिलिटी प्रोवाइडेड है।
इसी के साथ अगर हम बात कर ले हमारे events, function, fest, college life किस प्रकार है, तो जितना मुझे पता चला है, जितना मैंने अभी तक कुछ एक्सप्लोर किया है, जितना स्टूडेंट्स से मुझे पता चला है, तो इनके इवेंट्स एंड फंक्शंस काफी ज्यादा हो रहे होते हैं। ऑफकोर्स बहुत बड़े मतलब आई I Ts N I Ts level पर तो नहीं होते, लेकिन काफी फ्रिक्वेंट बेसिस पर अच्छे खासे लेवल पर हो जाते हैं। तो college लाइफ काफी बढ़िया रहने वाला है, लेकिन campus साइज थोड़ा मुझे छोटा लगा है। जितने स्टूडेंट इंटेक है इनका, उस हिसाब से campus साइज थोड़ा कम हो जाता है। इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल पे अभी काफी ज्यादा डेवलपमेंट की जरूरत है, लेकिन लुक वाइज अगर देखो ऊपर ऊपर से तो आपको काफी कुछ एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी वाला झलक दिखेगा। लेकिन जितने सारे कोर्सेज ऑपरेट कर रहे हैं, जितने सारे स्टूडेंट इंटेक हैं इनके, उस हिसाब से इंफ्रास्ट्रक्चर थोड़ा छोटा पड़ जाता है। इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल पे अभी डेवलपमेंट की जरूरत है। थोड़ा और campus एरिया बड़ा होता तो बेटर होता, लेकिन इनमें ही जितनी कुछ देने की चीजें कोशिश की जा सकती है, देने की कोशिश की गई है। चाहे आप स्पोर्ट्स फैसिलिटी में क्रिकेट ग्राउंड, फुटबॉल ग्राउंड, जो भी बेसिक मेजर स्पोर्ट्स फैसिलिटीज होते हैं, इसी के साथ जिम की फैसिलिटीज भी, यानी 25 एकड़ campus एरिया के अंदर अगर एक लोकल प्राइवेट यूनिवर्सिटी ढूंढ रहे हो, उस हिसाब से बहुत सारे मतलब ठीक ठाक आपको एमिनिटीज देखने को मिल जा रहे होते हैं। लेकिन अगर आप top private and government engineering college से कंपेयर करो तो थोड़ी निराशा हाथ लग रही होगी। इसी के साथ अगर हम बात कर ले placement में स्टूडेंट्स को थोड़ा शिकायत है, 50 टू 60 परसेंटेज का placement परसेंटेज बहुत बढ़िया नहीं होता, मतलब ठीक ठाक नॉर्मल हमारा एक अच्छा खासा प्राइवेट यूनिवर्सिटी आप इसे बोल सकते हो, लोकल प्राइवेट यूनिवर्सिटी के हिसाब से इसी प्रकार की चीजें चल रही होती हैं। तो आज के इस वीडियो में इतने, जो भी student Arka Jain university Jamshedpur से इस वीडियो को देख रहे हैं, अभी तक का आपका अपना college एक्सपीरियंस कैसा रहा है, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी आपके अपने college ओपिनियन हो, या फिर आज के इस वीडियो में किसी पॉइंट से सहमत या असहमत हो, या किसी पर्टिकुलर ब्रांच का latest updated placement data available हो, कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना ना भूलें। आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब दिल खोल कर करिएगा, और अगर कुछ दिल की बातें, कुछ मन की बातें लिखकर बतानी हो या पूछनी हो तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए तो है। Thank you for watching this video. Goodbye, nice day, wish you all the best for future, enjoy journey.